Hi friends, welcome to my channel Super Trader Lakshya. और सबसे पहले यहाँ पे बात करूँगा मैं मार्केट अपडेट के बारे में, कल की क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, किस तरीके से आज मार्केट रहा। कल के वीडियो में मैंने ऑलरेडी सबको वार्न किया था कि मार्केट की सिचुएशन और स्ट्रक्चर टूट चुका है और ये एक बड़े फॉल की तरफ संकेत दे रहा है, क्योंकि बहुत सारे अटैम्प्ट हो चुके हैं मार्केट में ऊपर की तरफ उठाने के, लेकिन वो फेल होते जा रहे हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट ये सस्टेनेबल डाउन मूव स्टार्ट हुआ है और ये अभी थोड़ा और चल सकता है। उसके बीच में छोटे मोटे एक दो दिन के बाउंस भी आएंगे, ऐसा नहीं कि बाउंस नहीं आएंगे, लेकिन वो बाउंस होल्ड नहीं कर पाएंगे, सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, टेक्निकल बाउंस होंगे। तो ये पॉसिबिलिटी है ओवरऑल। तो मेरा सबसे पहले यहाँ पे आपको ये मैसेज होगा कि डरने की कोई बात नहीं है, ये नॉर्मल है, ठीक है। 15,000 पे आप अगर 15,300, 400 पे आप अपना प्रॉफिट नहीं बुक कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको ग्रीड की प्रॉब्लम है, बहुत लालच है अगर आपने अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया हुआ है। अब अगर आप नहीं निकल पाए हो तो अब क्या करना चाहिए? मेरे हिसाब से काफ़ी कुछ डैमेज हो चुका है, बैंक में काफ़ी फॉल आ चुका है। यहाँ से हज़ार पॉइंट नीचे सपोर्ट है बैंक का, हज़ार पॉइंट बहुत ज़्यादा नहीं है, थाउजेंड पॉइंट, ट्वेल्व हंड्रेड पॉइंट, उतने में आपका बैंक्स फाइव सेवन परसेंट और गिर सकते हैं, जो भी बैंक्स हैं, इंडिविजुअल बैंक्स। अब फाइव सेवन परसेंट नीचे गिरने पे आपको बहुत डर लगने वाला है, ये आप सोच लो, और उसके हिसाब से आप और ऐड करो या फिर निकल जाओ, वो आपके ऊपर है। लेकिन मैं आपको एक रियलिटी पिक्चर देना चाहता हूँ कि बहुत ज़्यादा गिर भी गया तो कितना गिरेगा और कहाँ तक जा सकता है, और उसमें आपको क्या किस तरीके से अपना बिहेवियर रखना है, किस तरीके से अपनी साइकोलॉजी को यूज़ करना है। तो ये पहला पॉइंट होगा। दूसरी चीज़ है कि ग्लोबल मार्केट्स वीक हैं। कल जो फेड का जो हुआ, जो भी मीटिंग हुई, उसमें कुछ ऐसा नया नहीं आया, वही वही सेम सेम चीज़ें, सेम सेम बातें हमेशा होती हैं, वही सेम बातें अभी भी हुई। और उसके बाद अभी ऐसा लग रहा है कि जो भी फेड बोल रहा है, फेड रिपीट कर रहा है चीज़ें, लेकिन फेड जो रियलिटी है, जो वहाँ की बॉन्ड यील्ड्स हैं वो ऊपर की तरफ जा रही हैं, मतलब रेट हाइक बहुत जल्दी करना पड़ेगा फेड को, क्योंकि जो रियल बोरोइंग रेट है वो यील्ड्स पे डिपेंड करता है, और अगर फेड अपने रेट को नहीं बढ़ा रहा है तो उससे सिस्टम में प्रॉब्लम आ सकती है। तो ये है कि फेड कब इशारा करेगा, या फिर यील्ड्स कूल डाउन होनी चाहिए। कूल डाउन नहीं हो रही है, यील्ड्स भाग रही है ऊपर की तरफ। तो मुझे ऐसा लगता है कि या फिर यील्ड्स कूल डाउन होने लगे, या फिर फेड को अपना जो भी तरीका है वो बदलना पड़ेगा, या कुछ नया वो लेकर आ सकते हैं कभी भी। तो मुझे ये है कि बियर्स जो लोग शॉर्ट कर रहे हैं वो भी सतर्क रहो, जो लोग लॉन्ग पे हो बहुत डरने की बात नहीं है, करेक्शन हो रहा है होगा, थोड़ा बहुत और गिर जाएगा, उससे ज़्यादा क्या होगा। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। बॉन्ड यील्ड्स के ऊपर जाने के कारण जो टेक सेक्टर है नैस्डैक, वो काफ़ी नीचे गिरा है फ्यूचर में। दिन में एक टाइम पे ग्रीन में था, लेकिन उसके बाद सडनली फॉल आया क्योंकि यील्ड सडनली ऊपर गई। तो ये दिखा रहा है कि सडन पैनिक आता है मार्केट में, वो सेकंड हाफ में अभी भी आ रहा है। मैंने कल भी बोला था सेकंड हाफ में बड़ा फॉल आता है, बड़ा फॉल और आ सकता है, तो उसके लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा। सेकेंड हाफ जो है डेंजरस है, मॉर्निंग में जो होता है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अब रैली आती है, गैप अप होता है, वो सभी चीज़ें सेल ऑफ हो रही हैं।
Nifty ने करीब करीब 14,550, 560 के आसपास क्लोजर दिया है। मेरे हिसाब से 440 का जो लेवल था, मैंने भी बात की थी उसके बारे में, उसने आज वो टेस्ट किया मार्केट ने, वहाँ पे गया, वहाँ से बाउंस भी आया, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता कि वो होल्ड कर पाएगा, क्योंकि जिस तरीके का मोमेंटम है, जिस तरीके का सेल ऑफ हो रहा है, मुझे लग रहा है कि यहाँ से करीब करीब 500-700 पॉइंट का और फॉल nifty में आ सकता है। nifty में फॉल थोड़ा सा ज़्यादा आना चाहिए, banknifty में इतना फॉल शायद ना आए, लेकिन बैंक में भी ये सेकेंड वेव, कोरोना और ये सब चीज़ें जो हो रही हैं, केसेस बढ़ रहे हैं, इसके कारण बैंक में थोड़ा सा डर है, तो बैंक भी गिर सकता है। ऐसा नहीं कह रहा कि थर्टी थर्टी टू एट हंड्रेड पे सपोर्ट है तो वहीं पे रुक जाएगा, थर्टी टू थाउजेंड तक भी जा सकता है। तो इमीडिएट सपोर्ट 32,800 पे है, अगर उससे भी गिरता रहा तो thirty two thousand two hundred one hundred तक भी गिर सकता है। तो ये banknifty के लेवल्स होने चाहिए। जो nifty के लेवल हैं वो मेरे हिसाब से हैं कि आपका फोर्टीन थाउजेंड वन हंड्रेड फिफ्टी और थर्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टी, ये दो इंपॉर्टेंट लेवल हैं। इन दो पे हम जाके अच्छा खासा सपोर्ट लेंगे। तो थर्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड आते आते आपको अपना जो भी बकेट लिस्ट है वो रेडी रखनी चाहिए कि कौन-कौन से शेयर्स मुझे लेने हैं, वहाँ पे आपको स्टार्ट करना है, उसके आसपास स्टार्ट कर सकते हो फोर्टीन थाउजेंड के आसपास, और वहाँ जाते जाते आप अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। यही तरीका है इन्वेस्ट करने का और यही तरीका है इस मार्केट से डर के कुछ होगा नहीं। मेरे हिसाब से अगर कोई भी बाउंस मिलता है सिक्सटी सेवेंटी पॉइंट्स का, वो सेल करने की अपॉर्चुनिटी होगी। banknifty में कोई भी अगर बाउंस मिलता है आपको थ्री हंड्रेड से थ्री फिफ्टी पॉइंट्स का कल, वो भी सेलिंग अपॉर्चुनिटी होगी। अगर गैप अप मिलता है, अगर फ्लैट खुलते हैं तो सीधे सेल ऑफ हो जाएगा, अगर गैप डाउन खुलता है तो आपको कुछ नहीं करना है। ये मेरा व्यू है। और ओवरऑल अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मेरे हिसाब से बैंकिंग स्टॉक्स हर रैली पे सेल हैं। आईटी ने आज बहुत वीक वीकनेस दिखाई है, मुझे उम्मीद नहीं थी इतनी, लेकिन अब आईटी भी एक बार टूट गया है जो उसका स्ट्रक्चर था, तो मुझे लगता है थ्री टू फोर परसेंट IT में भी फॉल यहाँ पे आ सकता है। तो आईटी वीक है, बैंक्स वीक हैं, आपका कौन सा स्टॉक है जो बचा रहा है, आईटीसी बचा रहा है और थोड़ी बहुत और स्टॉक है, तो कोई खास सपोर्ट नहीं आ रहा है और इसीलिए मार्केट को हम वीक कहते हैं, इसीलिए हम कह रहे हैं कि मार्केट कमज़ोर है और गिर सकता है। तो ये सारांश है, ये मार्केट का व्यू है। और डिटेल कुछ होती है तो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे डालता रहता हूँ, Super Trader Lakshya, आप वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको stock market सीखना है तो आप हमारे सुपर ट्रेडर प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, हमारी टीम को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, टेलीग्राम आईडी पे, हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं। तो आपको जो भी है सीखिए, समझिए, सीधी सी बात है, बहुत मुश्किल नहीं है। और ऐसी ट्रेडिंग करिए जो आपकी रिपीटेबल हो, जो सिस्टम आपका रिपीटेबल हो। रिस्की ट्रेडिंग मत करिए, जैसे ऑप्शन ले लिया आपने एक्सपायरी के दिन बीस रुपए का और उसको उम्मीद कर रहे हो कि सौ रुपये चला जाएगा। ये ट्रेड आप आज कमा लोगे, लेकिन ये एक साल बाद आप बर्बाद ही मिलोगे किसी कोने पे। तो सीधी सी बात है, सस्टेनेबल नहीं है ये चीज़। तो रिपीटेबल और सस्टेनेबल तरीके का सिस्टम सीखिए, हम सिखाते हैं अपने प्रोग्राम में, तो आपको वो हेल्प करेगा डेफिनेटली। और मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much.